मत्ती रचित सूसमचार दूसरा अध्याय और उसने लोगों के सब महायाजकों और शास्त्रियों को इखटे करके उनसे पूछा कि मसी का जन्म कहा होना चाहिए उन्होंने उससे कहा यहुदिया के बैतलहेम में क्योंकि भविश्य द्वक्ता के द्वारा यो लिखा गया है कि हे बैतलहेम जो यहुदा के देश में हैं तू किसी रीती से यहुदा के अधिकारियों में सबसे छोटा नहीं क्योंकि तुझ में से एक अधिपती निकलेगा जो मेरी प्रजा इस्राइल की रखवाली करेगा तब हिरोदेश ने चोतिशियों को चुपके सुब लाकर उनसे पूछा कि तारा ठीक किस समय दिखाई द और उसने यह कहकर उन्हें बैटल हैं भेजा कि जाकर उस बालक के विशे में ठीक ठीक मालूम करो और जब वह मिल जाए तुमुझे समाचार दो ताकि मैं भी आकर उसको प्रणाम करो वे राजा की बात सुनकर चले गए और देखो जो तारा उन्होंने पूर्व में देखा वे उनकी आगे आगे चला और जहां बालक था उस जगह के ऊपर पहुचकर ठैर गया उस तारे को देखकर वे अती आनंदित हुए और उस घर में पहुचकर उस बालक को उसकी माता मर्यम के साथ देखा और मुह के बल गिरकर उसे प्रणाम किया और अपना अपना थैला खो और स्वप्न में यह चितौनी पाकर कि हुरेदेश के पास फिरना जाना वे दूसरे मार्क से होकर अपने देश को चले गए उनके चले जाने के बाद देखो प्रभू के एक दूत ने स्वप्ने में यूसुफ को दिखाई देकर कहा उठ उस बालक को और उसकी माता को लेकर मिश्र देश को भाग जा और जब तक मैं तुझ से न कहूं तब तक वही रहना क्योंकि हिरोदेश इस बालक को ढूनने पर है कि उसे मरवा डाले वे राथ ही को उठकर बालक और उसकी माता को लेकर मिश्र को चल दिया और हिरोदेश के मरने तक वही रहा इसलिए कि वह जो प्रभू ने भविश्यद्वक्ता के द्वारा कहा था कि मैंने अपने पुत्र को मिश्र से बुलाया पूरा हो जब हिरोदेश ने यह देखा कि जोतिशियों ने मेरे साथ ठठा किया है तब वह क्रोध से भर गया और लोगों को भेज कर जोतिशियों से ठीक ठीक भविश्यद्वक्ता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हुआ कि रामाह में एक करुण नाज सुनाई दिया रोना और बड़ा विलाप राहेल अपने बालकों के लिए रो रही थी और शान्त होना ना चाहेती थी क्योंकि वे है नहीं हिरोदेश के मरने के बाद देखो प् क्योंकि जो बालक के प्रान लेना चाहेते थे वे मर गए वे उठा और बालक और उसकी माता को साथ लेकर इस्राइल के देश में आया परंतु यह सुनकर कि अर्खिलाउस अपने पिता हिरोदेश की जगे यहुदिया पर राज्य कर रहा है वहां जाने से डरा और सुपन मे चितोनी पाकर गलील देश में चला गया और नासरत नामनगर में जा बसा ताकि वहवचन पुरा हो जो भविश्य दुक्ताओं के द्वारा कहा गया था कि वे नासरी कहलाएगा